सो हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल Success Rojgar में। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे बिहार के अड़तीस जिला में कृषि विभाग में छप्पर भर्ती का नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें कुल पदों के बारे में अगर बात करें तो चार हज़ार छः सौ बिरासी पद है, जिसमें टोटल चार प्रकार के पद है। कृषि समन्वयक, प्रखंड कृषि पदाधिकारी, आईटीआई इंस्ट्रक्शन की है और भी आगे कई तरह के पोस्ट है जो आपको आगे देखने को मिलेगा, जिसमें बात करेंगे कि चयन किस प्रकार से होगा, आयु सीमा क्या रहेगी, वेतन कितना प्रोवाइड किया जाएगा। और मैं हमेशा आप सभी लोगों को कहता हूं कि मौका मत छोड़िए वरना पछताना पड़ सकता है। तो इसलिए आप सभी लोग हमेशा वीडियो को लास्ट तक देखिए, कंप्लीट जानकारी लीजिए, इसके बाद आवेदन कीजिए। आवेदन किस प्रकार से होगा वो आगे आपसे डिस्कस करेंगे, वो सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। सो दोस्तों एक ही रिक्वेस्ट है आपसे कि वीडियो को लास्ट तक देखिए और वीडियो पसंद आती है तो लाइक भी कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं बिना देरी किए। सो दोस्तों यहाँ पे हम लोग आ चुके हैं खुशखबरी जो कि बताया गया है कि आठ वर्षों बाद सरकारी आईटीआई में बाईस सौ अंठावन इंस्ट्रक्शन भर्ती होंगे, जो कि यहाँ पे बताया गया है। और बिहार में चार पदों पर चार हज़ार छः सौ बिरासी वैकेंसी दो महीने में आएगी, जो कि यहाँ पे बताया गया है पूरा क्लियर कि दो महीने में यहाँ पे वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। तो किस विभाग के अंतर्गत ये भर्ती होगी सारी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। यहाँ पे बताया गया कि विभिन्न सेक्टर के बेरोजगार युवाओं के लिए राहत की खबर है, अगले दो माह में चार पद के लिए चार हज़ार छः सौ बिरासी वैकेंसी आने वाली है। इसमें सबसे अधिक आईटीआई इंस्ट्रक्शन के पद बाईस सौ अंठावन है, आठ सौ निन्यानवे प्रखंड कृषि पदाधिकारी, चौदह सौ सत्तर कृषि समन्वयक और अट्ठासी जूनियर जज के पद है। आठ साल के बाद बहाली का इंतजार कर रहे अभ्यर्थियों के लिए बाईस सौ अंठावन नियमित इंस्ट्रक्शन की वैकेंसी जून तक आएगी। तकनीकी सेवा आयोग ने रिक्ति तैयारी कर ली है। आयोग इस माह के अंत तक श्रम संसाधन विभाग को रिक्ति जांच के लिए भेजेगी ताकि इसमें किसी प्रकार की त्रुटि न रह जाए। विभाग से रिक्त वापस जाने के बाद माना जा रहा है जून में योग्य अभ्यर्थी से आवेदन लेने की प्रक्रिया शुरू होगी। राज्य में आईटीआई की संख्या 40 से बढ़कर एक सौ उनचास हो गई है, लेकिन नियमित इंस्ट्रक्शन की बहाली नहीं हो सकी है। 2014 से चालीस हज़ार आईटीआई में लगभग बारह हजार नामांकन था, जो कि यहाँ पे बताया गया है। अभी लगभग बारह हजार नामांकन था, जबकि अभी नामांकन लगभग बाईस पॉइंट पाँच हजार है, लेकिन सरकारी आईटीआई की व्यवस्था एडहॉक पर टिकी है। राज्य सरकार ने सात निश्चय के तहत हर अनुमंडल में कम से कम एक आईटीआई खोलने का निश्चय किया था। प्रत्येक जिला स्तर पर एक एक महिला आईटीआई भी खोले गए। 2015 से 16 सत्र में प्रत्येक साल 17 से 25 आईटीआई खोले गए, लेकिन प्रशिक्षण की व्यवस्था अतिथि अनुदेशक के भरोसे ही है, जो यहाँ पे बताया गया है। इसके साथ साथ आगे बताया गया है कि तकनीकी सेवा आयोग इस महीने के अंत तक श्रम संसाधन विभाग को रिक्ति जांच के लिए भेजेगा ताकि त्रुटि नहीं हो। प्रतियोगिता परीक्षा से होगी भर्ती, आरक्षण का प्रावधान भी। बहाली के लिए नई नियमावली बनी। बहाली का अधिकार राज्य तकनीकी सेवा आयोग को दे दिया गया है।
बहाली प्रतियोगिता परीक्षा के माध्यम से होगी। नियमित बहाली में संविदा वाले इंस्ट्रक्शन को एक वर्ष के लिए पाँच व अधिकतम बीस अंक मिलेंगे। पैंतीस प्रतिशत महिलाओं और दो प्रतिशत स्वतंत्रता सेनानियों के नाती नतनी व पोता पोती के लिए आरक्षित रहेगी। नई नियमावली के अनुसार पहले से संविदा पर कार्य करने वाले इंस्ट्रक्शन को उम्र में छूट का प्रावधान होगा। अनुभव के आधार पर एक वर्ष के लिए पाँच अंक और अधिकतम बीस अंक ग्रेस मिलेगा, जो कि यहाँ पे बताया गया है। इसके साथ साथ आप सभी लोगों को बता दें कि आठ सौ छियासठ प्रखंड कृषि पदाधिकारी की बहाली भी जल्द होगी। इसके लिए क्या कहा गया समझिए कि आठ सौ छियासठ प्रखंड कृषि पदाधिकारी और समकक्ष पदों की बहाली बीपीएससी से होगी। कृषि विभाग ने सामान्य प्रशासन को रिक्ति भेज दी है। सामान्य प्रशासन के आरक्षण रोस्टर जांच कर रिक्ति बीपीएससी को भेजा भेजेगा। इसके बाद बीपीएससी से आवेदन लिया जाएगा। इस पद के लिए कृषि स्नातक और इसके समकक्ष डिग्री वालों का को मौका मिलेगा। और सत्रह सौ चालीस कृषि समन्वयक के लिए भी रिक्ति जल्द आएगी। इसके लिए क्या कहा गया है कि पंचायत स्तर पर चौदह सौ सत्तर कृषि समन्वयक की बहाली बिहार राज्य कर्मचारी चयन आयोग से होगी। जल्द ही रिक्ति कृषि विभाग से सामान्य प्रशासन को भेजा जाएगा। इसके बाद बीपीएससी बीएसएससी कृषि स्नातक सहित कृषि सेक्टर के डिग्री वालों से आवेदन लेगी। बत्तीस बत्तीसवीं न्यायिक सेवा के तहत कन्या कोटि के अट्ठासी न्यायिक बहाली के लिए इसी माह आ जाएगी, जो कि यहाँ पे बताया गया है। और आगे बताया गया कि तृतीय स्नातक स्तरीय इक्कीस सौ सतासी पदों के लिए सत्रह मई तक आवेदन आप सभी लोगों को देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ आप सभी लोग यहाँ पे देखेंगे तो बताया गया है कि तृतीय स्नातक स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा के आधार पर सचिवालय सहायक, योजना सहायक सहित छह विभाग के इक्कीस सौ सतासी पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन सत्रह मई कर सकते हैं। सामान्य प्रशासन विभाग के तहत सचिवालय सहायक के तेरह सौ साठ पद है, योजना सहायक के एक सौ पच्चीस पद, स्वास्थ्य विभाग में मलेरिया निरीक्षक के चौहत्तर पद, वित्त विभाग में data entry operator grade C दो, कार्यालय निबंधक सहयोग समिति में अंकेक्षक के दो सौ छप्पन पद है, अंकेक्षक निदेशालय में अंकेक्षक के तीन सौ सत्तर पद है, जो आप सभी लोग यहाँ पे देख सकते हैं। तो इसके अंतर्गत यहाँ पे ये पटना सत्रह चार दो हज़ार बाईस का दैनिक भास्कर का न्यूज़पेपर में प्रकाशित किया गया है ये न्यूज़, तो आप सभी लोग भी चाहे तो देख सकते हैं। तो I hope आशा करते हैं ये सभी जानकारी आपको पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चैनल में पहली बार विजिट किए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिए, जिससे कि लेटेस्ट आने वाले वीडियोज का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मिलता है इस तरह के एक और नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ। जय।